हे गाइस व्हाट्सअप कैसे हैं आप लोग? तो मैं आपको Excel की चार्टिंग के बारे में कुछ बताने की सोचा था, चार्ट्स वगैरह के बारे में, लेकिन मुझे लगा कि पहले कुछ और चीज़ जो है आपको बता देते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास सर ये चार प्रोडक्ट्स हैं और ये इनकी जो है सेल्स है मान लेते हैं, और यहाँ पे मैं मान लेता हूँ अपने मंथ को लिख देता हूँ। इस डेटा से हम लोग जो है आगे चल के चार्ट बनाने वाले हैं, राइट। सो अभी के लिए मैं आपको बेसिक डेटा के साथ कुछ खेलना सिखा देता हूँ। तो जनवरी को हम लोग जो है नीचे स्क्रॉल कर देंगे। ये हमने लास्ट वाली वीडियो, कस्टम लिस्ट वाली वीडियो में आपको समझाया था। अगर आपने कस्टम लिस्ट वाली वीडियो नहीं देखी तो जाके एक बार देख लीजिएगा जल्दी से, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। अब देखिए मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहता हूँ कि देखो भाई ये Excel sheet अच्छी कैसी लगेगी। अभी ना Excel sheet ऐसी लग रही है जैसे बस उठा के कचरा डाल दिया इसके अंदर। सबसे पहले मैं ग्रिड लाइंस को रिमूव कर देता हूँ। उसके बाद सर मैं इसमें जो है अपने डेटा में जो है, अगेन ये एक पर्सनल फ्लेवर है, इसको सर ऑल बॉर्डर कर देता हूँ। यहाँ पर जाके सर जो है मैं इसका कलर चेंज करना चाहूँगा और उसके बाद इसके अंदर जो फॉन्ट का कलर है उसको भी मैं थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगा। एंड देखिए दो मिनट के अंदर, दो मिनट से भी कम के अंदर हमारा डेटा जो है ठीक ठाक डेटा दिखने लग गया है। अब मज़े की बात है सर, मैं इन सब का जो है टोटल करना अगर चाहता हूँ तो देखिए एक तो सर टोटल करने का तरीका क्या होता है, सम के फॉर्मूले से जो है आप लोग टोटल कर सकते हो, ओके। बट ये एक बहुत ही दिहाड़ी बनाओ तरीका है और हमें तो सर हमेशा याद रखना है कि Excel एक पावरफुल टूल है, हमें इसकी पावर को जो है इस्तेमाल करना है। एक तरीका है ऑल्ट इक्वल टू आप करेंगे शॉर्टकट ऑल्ट इक्वल टू, तो भी अपने आप जो है सम का formula लग जाता है। लेकिन अब आपको चार बार ऑल्ट इक्वल टू दबाने की जरूरत नहीं है, आप चारों लाइन को सिलेक्ट कीजिए, ऑल्ट इक्वल टू प्रेस कीजिए, चारों लाइन का टोटल जो है आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे हैं तो अगर हम ऑल्ट इक्वल टू दबाएंगे तो आपका ये जनवरी मंथ का जो है चारों प्रोडक्ट का टोटल आ जाएगा। लेकिन फिर से वही बात कि हम सबको अगर सिलेक्ट करके ऑल्ट इक्वल टू दबा दें तो सबका टोटल आ जाएगा। लेकिन आप बोलो कि सर मैं तो क्या करना चाहता हूँ, मैं तो सिर्फ और सिर्फ एक काम करना चाहता हूँ, मैं सबका टोटल एक साथ करना चाहता हूँ। तो आपको जहाँ टोटल चाहिए और जिनका टोटल चाहिए उसको आप डेटा को सिलेक्ट कर लीजिए। ये मैंने रेंज सेलेक्ट करी और मैंने ऑल्ट इक्वल टू प्रेस कर दिया। आप देखिए क्या कमाल की चीज़ हो गई है। सो एक कमाल का सर ये शॉर्टकट है ऑल्ट इक्वल टू, बस यूज़ करने की बात है। हम लोग आने वाली वीडियोस के अंदर जो है वो चार्टिंग के बारे में बात करेंगे। इस डेटा को मैंने प्रिपेयर कर लिया और इसके बेसिस पे मैं जो है चार्ट बनाऊंगा। अगर आप Excel की और बहुत अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं और Excel सीखना चाहते हैं तो ये रहा Excel Club का पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन। आप Excel Club में एनरोल कर सकते हैं W W W dot edu ninety one dot O R G पर जाके। चार्ट की वीडियोस देखना चाहते हैं तो वो आपको यहाँ पे मिलेंगी और उससे आप काफ़ी कुछ जो है वो सीख सकते हैं। All the best.